राधा अष्टमी का व्रत भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है और जो जन्माष्टमी का व्रत करते हैं वे लोग राधा अष्टमी का व्रत भी करते हैं, क्योंकि जन्माष्टमी के व्रत का फल राधा अष्टमी के व्रत को करने से मिलता है। तो इसे राधा का जन्म दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, क्योंकि श्री कृष्ण की पूजा के बिना राधा अष्टमी की पूजा बिल्कुल भी अधूरी मानी गई है। तो अब हम जानेंगे कि राधा अष्टमी के दिन हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो इस तौर पे राधा अष्टमी के दिन उपवास व्रत किया जाता है और इस दिन फलाहार का सेवन करते हैं, निर्जला नहीं रखा जाता है। ध्यान रहे, सुबह आप जूस या फल खा सकते हैं, वही पूजा संपन्न होने के बाद ही सेंधा नमक के साथ फलाहार का सेवन करें। राधा अष्टमी व्रत पारण के बाद ही अन्न का सेवन करना चाहिए। तो जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।